आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। पहले मुख्य समाचार। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, देश में सुरक्षा की स्थिति में सुधार हुआ है। प्रदेश में किसान आंदोलन आज तीसरे दिन भी जारी रहा। ग्राम बंद के चलते सब्जी और दूध की आवक पर असर। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा, प्रदेश में पांच लाख छात्र छात्राओं को प्रशिक्षित कर बहुराष्ट्रीय कंपनियों में रोजगार दिलवाया जाएगा। और सीबीएसई की दसवीं कक्षा के परीक्षा परिणामों में नब्बे प्रतिशत से अधिक विद्यार्थी पास हुए। और अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने आश्वासन दिया है कि सरकार पाकिस्तान समर्थित आतंकवाद समाप्त करेगी और जम्मू कश्मीर में शांति बहाल करेगी। आज नई दिल्ली में हुए एक संवाददाता सम्मेलन में पिछले तीन वर्ष में अपने मंत्रालय की उपलब्धियों की चर्चा करते हुए उन्होंने कहा कि देश में सुरक्षा की स्थिति में सुधार हुआ है और नक्सली हमलों में काफी कमी आई है।
आतंकवादी संगठनों के विरुद्ध फोकस्ड कार्रवाई के कारण हमने कुछ महत्वपूर्ण उपलब्धियां हासिल की हैं। इंडियन मुजाहिदीन के पांच ऑपरेटिव्स को एनआईए स्पेशल कोर्ट द्वारा कैपिटल पनिशमेंट दिया गया है। इससे स्वाभाविक है कि उनकी कमर टूटी है। इसी तरह केंद्रीय एवं राज्य सरकारों की एजेंसीज के बेहतर कोऑर्डिनेशन के कारण हमें आईएसआईएस के खतरे को कंट्रोल करने में भी एक बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। यदि पिछले तीन वर्षों के कार्यकाल यानी 2011 से लेकर 2014 से की जाए तो राज्यों में हुई घटनाओं में 25 परसेंट की कमी आई है और हिंसक घटनाओं में मरने वालों की संख्या में भी 42 परसेंट की कमी आई है और एलडब्ल्यूई कैडर के एलिमिनेशन में 65 परसेंट की बढ़ोतरी और सरेंडर करने वालों में 185 परसेंट की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। यह बड़ी कामयाबी है। जम्मू कश्मीर, जैसा मैंने पहले कहा है कि स्थिति में काफी तेजी के साथ सुधार हुआ है और मैं कह सकता हूं कि 2011 से लेकर 13 तक 239 मिलिटेंट्स न्यूट्रलाइज किए गए थे। वहीं पर वर्ष 2014 टू 17 के दौरान यह संख्या बढ़कर 368 हो गई।
प्रदेश में किसान आंदोलन आज तीसरे दिन भी जारी रहा। इससे कई जिलों में सब्जी और दूध की आवक पर असर पड़ा है। भारतीय किसान संघ ने कहा है कि आज से ग्राम बंद का आयोजन किया जा रहा है, जिसके अंतर्गत गांवों में दूध और सब्जी शहरों में नहीं भेजी जाएगी। संघ के क्षेत्रीय संगठन मंत्री शिवकांत दीक्षित ने उज्जैन में संवाददाताओं से चर्चा करते हुए कहा कि हमने सरकार के सामने दो शर्तें रखी हैं, जिनमें प्याज खरीदी और पिछले दो दिन में आंदोलन के दौरान किसानों पर दर्ज मामलों को वापस लिए जाने की मांग शामिल है।
श्री दीक्षित ने कहा कि जब तक उनकी दो मांगें पूरी नहीं होंगी, तब तक कोई चर्चा नहीं की जाएगी। उन्होंने कहा कि भारतीय किसान संघ खाद्य पदार्थों को फेंकने के सख्त खिलाफ है और इसे रोका जाना चाहिए। वहीं राष्ट्रीय किसान संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष शिवकुमार शर्मा ने किसानों से अपील की है कि वे विरोध स्वरूप अपनी उपज को गरीब समुदाय में निःशुल्क वितरित कर दें। श्री शर्मा ने कहा कि किसानों को कड़ी मेहनत के बाद भी महँगे बीज और खाद मिल रहे हैं और प्रदेश सरकार किसानों को कोई सहयोग नहीं कर रही है। इधर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किसानों से अपील की है कि किसानों को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है और आपस में चर्चा करके समस्या का समाधान किया जा सकता है। केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री थावरचंद गहलोत ने कटनी में जिला विकलांग और पुनर्वास केंद्र खोलने की घोषणा की है। आज श्री गहलोत ने कटनी में 1800 से अधिक दिव्यांगों को कृत्रिम अंग तथा सहायक उपकरण वितरित किए। इस अवसर पर केंद्रीय मंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सरकार ने पिछले तीन सालों में दिव्यांगों के कल्याण के लिए बेहतर कार्य किए हैं। इसके लिए देश को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पाँच पुरस्कार भी हासिल हुए हैं। उन्होंने बताया कि सरकार अपने खर्च पर दिव्यांगों का बीमा भी करा रही है। Madhya Pradesh stone crusher industry association ने राज्य सरकार से रेत बनाने के लिए उनके प्लांटों को 50 प्रतिशत सब्सिडी दिए जाने की मांग की है। एसोसिएशन के अध्यक्ष देवेंद्र पाल सिंह चावला और महासचिव आलोक गोस्वामी ने आज भोपाल में पत्रकारों से चर्चा में कहा कि नदी से रेत उत्खनन पर रोक के चलते रेत की कमी को राज्य के 8000 स्टोन क्रशर पूरी कर सकते हैं। इसके लिए अतिरिक्त निवेश करना पड़ेगा, इसलिए सरकार सब्सिडी दे। उन्होंने क्रशर के लिए जमीन की लीज 30 साल तक करने की भी मांग की। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A R dot N I C dot I N पर लॉग इन कर सकते हैं। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIRNEWSBHOPAL पेज पर सुने जा सकते हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश के पाँच लाख छात्र छात्राओं को प्रशिक्षित कर बहुराष्ट्रीय कंपनियों में रोजगार दिलवाया जाएगा। आज छिंदवाड़ा जिले की पांढुर्णा तहसील में कामठी कला जलाशय के भूमि पूजन के दौरान उन्होंने कहा कि राज्य में अगले तीन सालों में 20 लाख मकान बनाकर गरीबों को दिए जाएँगे, जिनमें से 780 मकान इस तहसील में बनेंगे। साथ ही यहाँ शिवाजी की प्रतिमा भी स्थापित की जाएगी। श्री चौहान ने यह भी कहा कि किसानों के हित में बेहतर फैसले लिए जाएँगे, इसलिए किसानों को चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। मुख्यमंत्री ने कहा कि छिंदवाड़ा में मेडिकल कॉलेज भी बनाया जाएगा। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा है कि केंद्र सरकार का मुख्य उद्देश्य सभी नागरिकों को बेहतर से बेहतर शिक्षा उपलब्ध करवाना है। आज भोपाल में भारतीय विज्ञान शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान के पांचवें दीक्षांत समारोह को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि सरकार की शिक्षा के क्षेत्र में ग्रामीण इलाकों पर विशेष नजर है, क्योंकि देश की दो तिहाई आबादी गांव में ही निवास किया करती है। श्री जावड़ेकर ने कहा कि गरीबों की शिक्षा के माध्यम से सेवा करना और उनका विकास करना ही हमारा प्रमुख लक्ष्य है। समारोह में परमाणु ऊर्जा आयोग के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर अनिल काकोडकर को डीएससी की मानद उपाधि सहित विभिन्न विद्यार्थियों को अलग अलग श्रेणी की उपाधियां प्रदान की गईं। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई की दसवीं कक्षा के परीक्षा परिणाम घोषित कर दिए गए हैं। परीक्षा में इस वर्ष नब्बे दशमलव नौ पाँच प्रतिशत बच्चे पास हुए हैं। परीक्षा में सोलह लाख से अधिक विद्यार्थियों ने हिस्सा लिया था। भोपाल से इस परीक्षा में करीब सात हजार छात्र शामिल हुए थे। बोर्ड द्वारा ग्यारह रीजन के रिजल्ट घोषित किए गए हैं, जिसमें त्रिवेंद्रम का रिजल्ट निन्यानवे दशमलव आठ पाँच प्रतिशत रहा और सबसे कम पैंसठ दशमलव पाँच तीन प्रतिशत गुवाहाटी रीजन का रिजल्ट है। सीबीएसई द्वारा पोस्ट रिजल्ट काउंसलिंग शुरू कर दी गई है, जो 11 जून तक जारी रहेगी। गौरतलब है कि अगले शिक्षण सत्र से दसवीं को अनिवार्य बोर्ड परीक्षा किया जाएगा। प्रदेश कांग्रेस द्वारा भाजपा सरकार की जनविरोधी नीतियों को उजागर करने के लिए राज्य में कल से 8 जून तक पोल खोल चौपाल कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। कार्यक्रम सिवनी, मंडला, डिंडोरी, उमरिया, रीवा और सतना जिलों में आयोजित किए जाएंगे, जिसमें विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अरुण यादव शामिल होंगे। केंद्रीय कौशल विकास राज्य मंत्री राजीव प्रताप रूडी अल्प प्रवास पर आज जबलपुर पहुंचे। प्रवास के दौरान पत्रकारों से चर्चा करते हुए उन्होंने कहा कि सरकार ने अपने तीन साल के कार्यकाल में देश के विकास की अवधारणा को न केवल सिद्ध करके दिखाया है, बल्कि देश के लाखों लोगों को जन कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम से लाभ भी पहुंचाया है। श्री रूडी ने कहा कि समाज की अंतिम पंक्ति में खड़े लोगों को भी विकास की मुख्य धारा से जोड़ा जा रहा है। मौसम केंद्र से मिली जानकारी के अनुसार अगले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के जबलपुर, इंदौर और उज्जैन संभाग के जिलों में कहीं कहीं वर्षा दर्ज की गई और शेष संभाग शुष्क रहे। दिन के अधिकतम तापमान में रीवा, शहडोल, ग्वालियर, होशंगाबाद और भोपाल में काफी वृद्धि हुई तथा शेष संभागों में कोई विशेष परिवर्तन नहीं हुआ। प्रदेश का सर्वाधिक अधिकतम तापमान 44 डिग्री सेल्सियस दमोह में दर्ज किया गया। मौसम केंद्र ने अगले 24 घंटों के दौरान इंदौर, होशंगाबाद, देवास, सीहोर और छिंदवाड़ा जिलों सहित प्रदेश के कई हिस्सों में गरज चमक के साथ हल्की वर्षा होने की संभावना जताई है। और अब कुछ समाचार संक्षेप में। बहुचर्चित भंवरी देवी हत्याकांड की फरार आरोपी इंदिरा बिश्नोई को राजस्थान एटीएस ने देवास जिले के निमावर से गिरफ्तार कर लिया है। आगरमालवा जिले के ग्राम पालखेड़ी के समीप आज हुई एक सड़क दुर्घटना में तीन लोगों की घटनास्थल पर ही मौत होने की खबर मिली है।
सतना जिले की रामपुर बाघेला तहसील की ग्राम पंचायतों में जल अभिषेक अभियान के अंतर्गत 80 तालाबों के निर्माण कार्य के लिए स्वीकृति प्रदान की गई है। खंडवा की जिला जेल में आज विधिक साक्षरता शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में कैदियों को विभिन्न योजनाओं की जानकारी प्रदान की गई। जबलपुर के परियट इमलिया क्षेत्र में उच्च न्यायालय और एनजीटी के निर्देश के बाद प्रशासन द्वारा अवैध डेयरियों को हटा दिया गया है। शहडोल जिला जेल के एक विचाराधीन कैदी की रीवा चिकित्सा महाविद्यालय के अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई। और नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल द्वारा प्रदेश में धान एवं गेहूं की फसल की कटाई बाद नरवाई को जलाना प्रतिबंधित कर दिया गया है। और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, देश में सुरक्षा की स्थिति में सुधार हुआ है। प्रदेश में किसान आंदोलन आज तीसरे दिन भी जारी रहा। ग्राम बंद के चलते सब्जी और दूध की आवक पर असर। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा, प्रदेश में पांच लाख छात्र छात्राओं को प्रशिक्षित कर बहुराष्ट्रीय कंपनियों में रोजगार दिलवाया जाएगा। और सीबीएसई की दसवीं कक्षा के परीक्षा परिणामों में नब्बे प्रतिशत से अधिक विद्यार्थी पास हुए। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ।